हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और दोस्तों आज हम पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता के बारे में। हड़प्पा सभ्यता जो कि आपका क्या है, अगर आप कोई एग्जाम देते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट आपका सेक्शन रहता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, अगर प्राचीन भारत से पूछे जाते हैं तो हड़प्पा सभ्यता से तो पूछे ही जाते हैं। तो ये आपको ज़रूर याद रखना है हड़प्पा सभ्यता के बारे में। देखिए हड़प्पा सभ्यता, सबसे पहले हम इसकी जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे और सारी चीज़ों को पढ़ेंगे, एक ही क्लास में पढ़ लेंगे, पूरा का पूरा डाटा एक क्लास में आपका क्या है फिनिश कर देंगे। तो देखिए सारी चीज़ों को पढ़ते हैं। जनरल इन्फॉर्मेशन, हड़प्पा ये जो है ना, सबसे पहले 1826 में क्या हुआ था, चार्ल्स मेंशन नाम के एक व्यक्ति थे जिनका हड़प्पा की ओर ध्यान आकर्षित हुआ। क्यों हुआ अब ये तो वो ही जाने क्यों हुआ था, लेकिन हुआ क्या था, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें देखी थी पृथ्वी पे, कुछ खुदाई वगैरह देखी थी, तो उनका इसकी तरफ ध्यान आकर्षित हुआ। लेकिन उनका ध्यान गया, उन्होंने कहा अरे छोड़ो यार, क्या है बवाल, छोड़ो इसको। फिर क्या हुआ, अठारह सौ तिरपन छप्पन में क्या होता है ना, लाहौर से कराची जब अठारह सौ तिरपन चौवन में रेलवे लाइन का विकास हो रहा था ना, तो अठारह सौ तिरपन चौवन छप्पन पचपन में क्या हुआ, रेलवे लाइन की जब खुदाई हो रही थी, लाहौर से कराची की तरफ बिछाई जा रही थी, और ये वही एरिया है जहाँ पे हड़प्पा सभ्यता का डेवलपमेंट हुआ था। तो खुदाई वगैरह में क्या हुआ, लाहौर से कराची तक जब खुदाई कराई गई तो देखा वहाँ पे बड़े-बड़े शहर का शहर निकल रहा है, बड़ी-बड़ी गिट्टियाँ निकल रही, बड़ी-बड़ी ईंटें, बड़े-बड़े चट्टे निकल रहे, बड़े-बड़े कुएं, बहुत सारी चीज़ें आपकी निकल रही। तो एकदम पूरी संरचना टाइप की निकली, जैसे कि कोई शहर हो, इस तरह से आपका निकल के आया। तो जाके पता लगा ये तो कोई बहुत बड़ी चीज़ रही होगी, रेलवे लाइन का विकास हो रहा था वहाँ पे। अब क्या हुआ, तो 1921 में क्या होता है, 1921 में क्या होता है दोस्तों, 1921 में जॉन मार्शल भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग के अध्यक्ष ये थे, और दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स ने हड़प्पा की खुदाई की। देखिए अध्यक्ष थे कौन, जॉन मार्शल। खुदाई किसने की, दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स ने। माधव स्वरूप वत्स इनके सहायक थे, दयाराम साहनी मैन, मैन कार्यकर्ता थे। इन्होंने खुदाई की। और कौन, जनरल कनिंघम, जनरल कनिंघम थे कि देखिए ये जो खुदाई हो रही थी ना, ये वाली जो खुदाई हो रही थी लाहौर से कराची तक, जनरल कनिंघम के उसमें हो रही थी, जॉन ब्रेंटन और विलियम ब्रेंटन के द्वारा रेलवे लाइन का जब खुदाईपन हो रहा था, खुदाई हो रही थी ना, तब जाके ये जॉन ब्रेंटन और विलियम ब्रेंटन ने क्या किया, देखा यहाँ तो बड़ी बड़ी चीज़ें निकल रही हैं, बड़ी बड़ी चीज़ें निकल रही हैं। तब जाके वो निकल के आई कि एक हड़प्पा सभ्यता है, एक बहुत बड़ी संरचना निकल के आई थी। और अठा उन्नीस में जीन फ्रेंकोइज नामक व्यक्ति होते हैं, उन्होंने मेहरगढ़ की खोज कर ली। उस हड़प्पा सभ्यता से भी एक पीछे का एक शहर था, उसकी खोज कर ली थी। तो बड़ी बड़ी चीज़ें सर इन लोगों ने खोज की थी। अब देखिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं। हड़प्पा का सबसे पहले हम कालानुक्रम समझ लेते हैं, उसके आधार पे हम सारी चीज़ों को पढ़ेंगे। देखिए हड़प्पा का जो कालक्रम रहा है ना, ये मैंने यहाँ पे टाइम लिखा है, ये चरण लिखा है, ये युग लिखा है। तो पचहत्तर सौ बीसी से लेके लगभग लगभग पचपन सौ बीसी तक मेहरगढ़ का टाइम पीरियड चलता है, जिसकी खोज जीन फ्रेंकोइस ने उन्नीस सौ चौहत्तर में की थी। इसी को प्राक हड़प्पा कहेंगे, प्रारंभिक हड़प्पा कहेंगे, मेहरगढ़ वन और मेहरगढ़ टू को। पचपन सौ से तैंतीस सौ बीसी तक मेहरगढ़ टू की खोज हो गई, मतलब एक नई संरचना की खोज हो गई। तो ये दोनों ही आपकी क्या कहलाई, प्री हड़प्पा कहलाई, प्राक हड़प्पा कहलाई। तैंतीस सौ से लगभग साढ़े तेईस सौ बीसी तक ये एक और चरण चला जिसको हम प्रारंभिक हड़प्पा कहेंगे। क्या कहेंगे? प्रारंभिक हड़प्पा कहेंगे। मतलब हड़प्पा का एक तरीके से डेवलपमेंट वाला कार्य यहाँ पे चला। फिर हम क्या देखेंगे, तेईस सौ पचास से लेके सत्रह सौ पचास तक ये सटीक टाइम रहा है और इसी को परिपक्व हड़प्पा यानी कि Indus valley civilization कहा गया है। और सत्रह सौ पचास में तो आपको पता ही, सत्रह सौ पचास बीसी में हड़प्पा का पतन शुरू हो गया था, तो यहाँ पे हड़प्पा डिक्लाइन होने लगी थी। अब देखिए जो हड़प्पा सभ्यता है ना, ये सभ्यता क्या है, ये एक कांस्य युगीन सभ्यता है। कांस्य युगीन बोले तो यहाँ पे जो धातु इस्तेमाल हो रही थी ना, वो कांसे की हो रही थी। उत्तर पश्चिम भारतीय उपमहाद्वीप में विकसित हुई एक सभ्यता थी, एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। ये भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में विकसित हुई थी। इसके साथ दो अन्य सभ्यताएं जैसे कि मिस्र की सभ्यता है, मेसोपोटामिया की सभ्यता है, ग्रीक की सभ्यता है, वो इसमें नहीं आती है। एक चीन की सभ्यता भी इस टाइम पे लगभग मेरे इस टाइम पे नहीं थी लगभग, वो इसके बाद आई थी चीन की सभ्यता। तो ये आपकी दो सभ्यताएं थीं जो आपकी इसके टाइम पे मौजूद थीं। मेसोपोटामिया, जो कि मेसोपोटामिया की सभ्यता में एक शब्द का यूज होता है हड़प्पा के लिए, मेहलुआ। ये शब्द बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, बहुत बार क्वेश्चन के तौर पे आया है कि मेसोपोटामिया में हड़प्पा को क्या कहते थे, तो वो मेहलुआ नाम से पुकारते थे इसको। सबसे प्राचीन सभ्यताओं में से एक थी हमारी ये सभ्यता Indus valley civilization. Stuart Piggott एक व्यक्ति हैं जिन्होंने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी कहा है। तो ये वर्ड आप याद रखना, ऐसे ही के ऐसे ही पूछ लिया जाता है या मैचिंग the column में पूछ लिया जाता है कि स्टुअर्ट पिगट ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को क्या बोला है, ये आप याद रखना। अब आगे बढ़ते हैं और इसको देखते हैं इसके विस्तार को। देखिए हड़प्पा सभ्यता का विस्तार यानी सिंधु सभ्यता का विस्तार, ये हमने क्या लिखी, सिंधु घाटी सभ्यता, और चारों तरफ इसका विस्तार कर दिया। अगर आप उत्तर में जाएंगे तो मांडा जम्मू कश्मीर चिनाब नदी के किनारे तक आपका उत्तर में इसका विस्तार है। दक्षिण में जाएंगे तो दयामाबाद महाराष्ट्र, गोदावरी नदी जो कि प्रवरा नदी की सहायक है, प्रवरा नदी गोदावरी मतलब एक नदी है, प्रवरा नदी यहाँ पे एक पड़ती है नदी, तो ये वहाँ पे आपका क्या है, ये है। आलमगीर उत्तर प्रदेश जो कि आपका बिल्कुल आप जाएं तो पूरब साइड में देखेंगे हिंडन नदी के पास तक। यहाँ पे पश्चिम में आप सुतका गेंडोर बलूचिस्तान में दास्क नदी के किनारे तक इसका विस्तार है। ये इसका क्या है, विस्तार है।
इसको आप याद रखना। और ये एक मैप है जिसमें आपका देखिए बड़े बड़े शहर आपको दिख रहे होंगे। ये लोथल आपको दिख रहा है, ये हड़प्पा आपका है, कालीबंगा है, बनाबली है, रोपड़ है, मांडा है, ये आपका क्या है, ये है आलमगीर, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, सुतकागिर, सुतका को, ये सारे आपके क्या हैं वो, ये हड़प्पा सभ्यता से ही जुड़े आपके क्या है शहर हैं, धौलावीरा है, सुरकोतरा, देसलपुर, ये सब हैं। अभी मैं आगे बढ़ता हूँ फिर आपको पढ़ाता हूँ। देखिए ये सारे शहर में पढ़ाऊंगा आपको। देखिए ये देखिए मैप, यहाँ पे देखिए स्थल को देखिए। सबसे पहले स्थल के बारे में बात करते हैं। भारत में बताते हैं 925 स्थल हैं हड़प्पा सभ्यता के, और 475 आपके कहाँ है, पाकिस्तान में, और अफगानिस्तान में भी कुछ स्थल हैं। अफगानिस्तान के ये दो स्थल फेमस हैं, मुंडीगाक और सुरतगोई। पाकिस्तान में आपका बलूचिस्तान में स्थल है, सिंध में है, पंजाब में ये स्थल पाए जाते हैं। अब देखिए हड़प्पा सभ्यता के बारे में, हड़प्पा सभ्यता का जो क्षेत्रफल है ना वो 13 लाख वर्ग किलोमीटर था पहले, लेकिन अब कितना है, 20 लाख वर्ग किलोमीटर अब है, क्योंकि खुदाई और भी हो चुकी है। और मिस्र प्लस मेसोपोटामिया से ये 12 गुना ज़्यादा है। अगर केवल मिस्र से देखा जाए तो ये 20 गुना ज़्यादा है। ऐसे समझिए आप, केवल मिस्र से 20 गुना ज़्यादा आपका क्षेत्रफल है हड़प्पा का। बहुत बड़ी सभ्यता थी। अब हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थल देख लीजिए महत्वपूर्ण, जैसे आपका ये हो गया हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, धौलावीरा, कालीबंगा, बनाबली, चन्हूदड़ो, बहुत इंपॉर्टेंट स्थल हैं। एक एक स्थल को बड़े ही डिटेल में, बड़े ही सटीकता से, बड़े ही अच्छे से पढ़ते हैं। देखिए ऐसा आपने शायद कभी पढ़ा होगा, अगर आप नए हैं ना मेरी क्लास में तो आपने ऐसा कभी नहीं पढ़ा होगा, दावा है मेरा। देखिए खोज इसकी कब हुई है, हड़प्पा सभ्यता की खोज को देख लेते हैं। जॉन मार्शल ने, खुदाई करता कौन है, 1921 में दयाराम साहनी, सहायक इनके माधव स्वरूप वत्स थे। और वर्तमान स्थिति इसकी क्या है इस लोकेशन की, पाकिस्तान में ये है हड़प्पा सभ्यता इस टाइम पे, ये शहर मोंटगोमरी जिला में रावी नदी के किनारे ये हड़प्पा सभ्यता आपकी विकसित हुई थी। अब यहाँ पे देखिए कैसे कैसे हम इसको समझते हैं, क्योंकि डाटा इधर उधर बिखरा है ना, देखिए कैसे समझते हैं। ये यहाँ पे आई है, ये आपका क्या है, पश्चिमी टीला है, ये आपका क्या है, पूर्वी टीला है। पश्चिमी टीले को हम क्या बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, दुर्ग या गढ़ी या उच्च टीला बोलते हैं, या उच्च वर्ग यहाँ पे निवास करता था। ये निम्न टीला है, पूर्वी टीला है। अब देखिए इनकी विशेषताएं, यहाँ पे क्या है, रक्षा प्राचीर है, ये देखिए चारों तरफ बाउंड्री इसके बनी हुई है। बाउंड्री में भी आप क्या देखेंगे, अंदर की जो ईंटें हैं अंदर से कच्ची ईंटें हैं, बाहर से पक्की ईंटें हैं। और ये जो आपका है ना, यहाँ पे एक टीला मिला था, ए बी टीला, जिसको हम जो मार्टिमर व्हीलर ने खोजा था। और यहीं पे दोस्तों एक कब्र भी मिली है, उसका नाम है आर सैंतीस कब्र, यहाँ पे मिली है। अभी आर सैंतीस क्या है, आर सैंतीस का मतलब ये है, या तो इसमें सैंतीस लोग दफन किए गए होंगे एक टाइम पे, ऐसा भी हो सकता है, या इसका नाम ही ऐसा रख दिया गया हो, या ऐसा हो सकता है एक ही क्षेत्र में सैंतीस कब्र मिल गई हो।
कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे दफनाने का साक्ष्य था, मतलब यहाँ पे लोगों को दफनाया जाता था हड़प्पा सभ्यता में। और यहाँ पे जो पूर्वी टीला है, यहाँ पे एक संस्कृति मिलती है, एच संस्कृति। हड़प्पा सभ्यता के बाद की संस्कृति है जिसको हम एच संस्कृति कहते हैं। और ये ऊंचाई पे स्थित टीला था, पश्चिमी टीला आपका ऊंचाई पे था। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये वाला चीज देखिए, यहाँ पे ये वाला डाटा देखिए आप लोग, ये मैंने यहाँ पे बनाया, ये देखिए बारह कॉल आ गई थी, पता ही नहीं चला, मैंने वो फ्लाइट मोड लगाने का ध्यान ही नहीं रहा, कोई बात नहीं। चलो अब देखते हैं, अब यहाँ पे क्या कहाँ पे थे, ये देखिए ये वाला डाटा मैं आपको बता रहा था। यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता में देखिए क्या क्या चीज़ें मिली हैं। यहाँ पे बारह कच्छों वाला अन्नागार मिला है, मतलब यहाँ पे अन्न के भंडार थे, एक, एक सरप्लस इकोनॉमी थी इनके पास। और यहाँ पे अठारह वृत्ताकार चबूतरे, चबूतरे बोलते हैं चौतरे, ऊंचे ऊंचे अपने देखे होंगे गांव में होते हैं, गांव में चौतरे होते हैं, उन पे लोग अपने धान गेहूं वगैरह ला के डालते हैं सुखाने के लिए, तो वो आपके मिले हैं। यहाँ पे पंद्रह श्रमिक आवास मिले हैं, एक एफ टीला मिला है आपको यहाँ पे। और यहाँ पे जो साक्ष्य मिले हैं उनको आप एक बार ज़रूर देखिएगा। थोड़ा सा जूम करता हूँ दोस्तों इसको समझाने के लिए, वरना आपको सही से दिखेगा नहीं। मैं आपको एक बार दिखाने के लिए थोड़ा जूम कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या है, सर्वाधिक अभिलेखी मोहरें आपको यहीं से मिलेंगी। अभिलेखी मोहरें जिसपे कुछ ना कुछ लिखा होगा, कुछ ना कुछ छपा होगा। और श्रृंगार दान की यहाँ पे बहुत चीज़ें मिलेंगी, काजल की बोतल मिलेगी, ऐसी चीज़ें यहाँ पे मिलेंगी। जले हुए गेहूं और जौ के साक्ष्य यहीं से मिलेंगे। तांबे की इक्का गाड़ी आपको यहाँ से मिलेगी। कछुए की हड्डी के साक्ष्य आपको मिलेंगे। धोती पहने मूर्ति आपको यहीं से मिलेगी। कांसे की सोलह भट्टियाँ भी आपको यहाँ पे मिलती हैं। तांबे की इक्का गाड़ी, कछुए के हड्डी के साक्ष्य, धोती पहने मूर्ति। सबसे पहले कपास का जो खेती है ना वो आपका यहीं से मिलता है, तो ये आप याद रखना। और स्त्री के गर्भ से पौधे का चित्रण भी मिलता है। सर ये कौन सी बात है, स्त्री के गर्भ से पौधे का चित्रण? यहाँ पे स्त्री पृथ्वी को कहा गया है और उसके गर्भ से जो पौधे निकल रहे हैं, जो हम खेत में बोते हैं, आप गेहूं हैं, धान है, ये चीज़ें जो बोते हैं, तो ये जो पौधे निकलते हैं उसी को स्त्री के गर्भ से निकलने का पौधे का चित्रण माना गया है। यानी कि एग्रीकल्चर का, उत्पादन का एक तरीके सरप्लस इकोनॉमी का यहाँ पे साक्ष्य मिलता है। मातृ देवी की पूजा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मिलती हैं। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती थी। अभी मैं आपको और भी चीज़ें दिखाता हूँ। अब मैं आपको क्या है अगली स्लाइड पे लेके चलता हूँ, बहुत आगे निकल आता हूँ, थोड़ा सा जूम क्या कर देता हूँ तो ये हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे किसको देखते हैं, मोहनजोदड़ो को पढ़ते हैं। मोहनजोदड़ो में भी बहुत सारा आपका डाटा है। देखिए बहुत सारा डाटा है, मैंने एक ही पेज में रखने की कोशिश की है ताकि एक ही पेज में अच्छे से हो जाए। देखिए यहाँ पे जो खोज है ना वो 1922 में हुई है। थोड़ा बताओ जूम कर दूँ? हाँ जूम कर दो सर। देखिए खोज जो हुई है ना वो 1922 में हुई है, राखाल दास बनर्जी ने। और ये नदी जो है कौन सी, सिंध नदी के पास, सिंध नदी बोले तो सिंधु नदी, और पाकिस्तान के लरकाना आपके उसमें है प्रांत में। मार्शल जो है ना, एक है व्यक्ति मार्शल, उन्होंने कहा है मोहनजोदड़ो सात बार बाढ़ में डूबा है। के you are Kennedy कहते हैं ये मलेरिया से इसका पतन हुआ था। और यहाँ की जो जनसंख्या है वो आपकी कितनी थी, पैंतीस सौ से चार हज़ार थी। इसकी प्रजाति आपकी कितनी थी, इसकी जो प्रजाति थी वो भूमध्य सागरीय प्रजाति कहलाती थी। और यहाँ दोस्तों सबों को जलाने का साक्ष्य मिलता है, न कि दफनाने का। हड़प्पा में दफनाया जाता था, यहाँ पे जलाया जाता था। अब देखिए थोड़ा इसको जूम आउट करते हैं, अब इसको समझते हैं। जूम आउट में मैं थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है जब भी करता हूँ, ये दिक्कत हो जाती है, पीछे चला जाता है, आगे चला जाता है डाटा। अब यहाँ पे देखिए, अब ये आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक क्या मिला है, स्नानागार मिला है, जिसको मार्शल ने क्या कहा है, पहले मैं इसको देखता हूँ, इसको बाद में बताता हूँ। यहाँ पे आइए, पश्चिमी टीला और पूर्वी टीला। पश्चिमी टीला रक्षा प्राचीर से घिरा हुआ, पूर्वी टीला सिंपल था। और सिंपल बात है, ये ऊंचाई पे था, ये नीचाई पे था। यहाँ पे उच्च वर्ग था, यहाँ पे निम्न वर्ग था, बस इतना आपको समझना है। और इस मोहनजोदड़ो के अन्य नाम भी हैं, जैसे कि इसको मृतकों का टीला कहा जाता है, दूसरा सबसे बड़ा नगर भी है ये। और यहाँ से जो साक्ष्य मिले हैं देखिए, सभा भवन मिले हैं आपके यहाँ पे, पुरोहित आवास यहाँ से मिले हैं, महाविद्यालय यहाँ से मिला है, विशाल स्नानागार मिला है यहाँ से। ये विशाल स्नानागार जिसको मार्शल ने तत्कालिक विश्व का आश्चर्य भी कहा है। विशाल स्नानागार की जगह पे विशाल स्नानागार के साथ साथ विशाल अन्नागार भी मिले हैं। और घरों में कुआं, घरों में कुआं मिला है। जैसे आज के टाइम पे हमारे यहाँ पे देखेंगे आप, बड़े शहरों में आप देखिए ना, तो स्विमिंग पूल वगैरह मिलते हैं ना, ये सारी चीज़ें। कुआं था, तीन चार कमरे होते थे घर में, घर दो से तीन मंजिला होता था। पशुपति शिव की मूर्ति भी मिली है यहाँ से मोहनजोदड़ो से। ये देखिए पशुपति शिव की, ये आपको देखिए ये क्या शिव हैं, इनके चारों तरफ ये पशु हैं, इसीलिए इसे पशुपति शिव कहा गया है। और ये जो आपका आ, क्या बोलता हूँ तालाब मिला है ना, जो आपका क्या बोलता हूँ स्नानागार मिला है ना, इसकी जो लंबाई चौड़ाई है ये रहती है, ये इसकी लंबाई चौड़ाई रहती है ग्यारह पॉइंट अठासी मीटर इसकी लंबाई थी और सात पॉइंट जीरो वन मीटर इसकी चौड़ाई थी। और ऊंचाई पर ये कितना था, कितना ऊंचा था, कितनी इसकी हाइट थी, दो पॉइंट तैंतालीस मीटर इसकी हाइट थी, ऐसे आप याद रखना। और यहाँ से स्वास्तिक चिन्ह भी मिला है, जो स्वास्तिक चिन्ह आपको देखने को मिलता होगा इस टाइप का, ये भी आपको यहाँ से देखने को मिला है। अब ये वाला यहाँ से देखिए क्या क्या साक्ष्य मिले हैं, ये सारे साक्ष्य आपको पूरे हड़प्पा सभ्यता से ही मिलेंगे, बस यहाँ पे लिख दिया है मैंने। अब देखिए कांसे की नग्न मूर्ति, थोड़ा जूम करता हूँ फिर आपको समझाता हूँ, इसको जूम करके ही समझाया जा सकता है। क्या है, कांसे की नग्न मूर्ति आपको देखने को मिलेगी। और ये एक एग्जाम में पूछा गया था कि कांसे की जो नग्न मूर्ति यहाँ से मिली है उस पर किस चीज़ का मोम था, उसे किस चीज़ की मोम से उसको लेपा गया था, तो तो मोम से उसको क्या है, लेपा गया था। किस चीज़ का उस पर लेप था? तो मोम का लेप था। कुम्हार के छह भट्टे यहाँ पे मिलेंगे, दाढ़ी वाला साधु यहाँ से देखने को एक मूर्ति मिलेगी, हाथी का कपाल खंड जो लोग अलग अलग चीज़ों में इस्तेमाल करेंगे, शतरंज की गोलियाँ, सुदर्तम ईंट का काम, मतलब बहुत अच्छी ईंटों का यहाँ पे काम देखने को मिलेगा। सूती कपड़े में लिपटा चाकू यहाँ पे मिलेगा। सर्वाधिक अभिलेखी मोहरें यहाँ से मिलेंगी, लगभग 1200 मोहरें आपकी मिलेंगी। हालांकि अभिलेखी मोहरें आपकी कहाँ पे मिलेंगी? वहाँ पे भी मिलेंगी, हड़प्पा में भी। पक्की सड़कें 90 अंश के कोण पे सड़कें काटेंगी एक दूसरे को। कैसे? एक सड़क आपकी ये जा रही है तो दूसरी ये आ रही है, ऐसे आपको काटती मिलेंगी। और ईंटों का साइज जो है ना वो चार अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में मिलेगा, यानी कि अट्ठाईस चौदह सात के इस मॉडल में मिलेगा, मिलता था। गीली मिट्टी पर कपड़े का साक्ष्य मिला है। ढकी हुई नालियां, कवर्ड नालियां, आज देखते हैं नालियों से महक आती रहती है, कचरा उसमें लोग जाने क्या क्या डालते रहते हैं, लेकिन ऐसा यहाँ पे नहीं था, सारी नालियां कवर्ड थी। नालियों का सीधा कनेक्शन आपका बड़े शहरों की नालियां थी ना, नाले नाले जो थे उनका गटर से संबंध होता था, गटर से संबंध होते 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 उनको गांव शहर से बाहर निकाल दिया जाता था। बहुत अच्छी व्यवस्था हुआ करती थी। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं तो अगला आपका कौन सा है, ये देखिए लोथल। लोथल वाले को पढ़ते हैं, लोथल को पढ़ते हैं। देखिए लोथल में क्या है, इसको भी पढ़ते हैं। थोड़ा सा जूम यहाँ पे भी करेंगे, थोड़ा ही करेंगे, ज़्यादा कर देते हैं तो दूसरी स्लाइड पे पहुंच जाते हैं। ये देखिए खुदाई करता आपके कौन है, श्री रंगनाथ राव हैं। भोगबा नदी के किनारे लोथल आपका क्या है, मिला था, रहता है। मिला था का मतलब कोई व्यक्ति नहीं है, एक जगह है खंबात की खाड़ी में। और अहमदाबाद गुजरात का जो सरगवाला गांव है, ये वहाँ पे इसकी वर्तमान स्थिति है। इसके अन्य नाम आपके क्या है, लघु हड़प्पा, और इसको लघु मोहनजोदड़ो कहते हैं लोथल को, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिली थी, बहुत सारी चीज़ें थी जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से मिलती थी। बहुत बड़ा शहर भी था ये। मुर्दों का नगर इसको कहते थे क्योंकि बीस समाधियाँ मिली हैं, तीन युग्मित समाधियाँ मिली हैं। इसका मतलब यहाँ पे सती प्रथा जैसी चीज़ों को देखा गया, लेकिन ऐसा था कुछ भी नहीं यहाँ पे। और विशेषता इसकी क्या थी, एकमात्र शहर ऐसा था जिसके दरवाजे सड़कों की तरफ खुलते थे, मेन रोड की तरफ खुलते थे इसके दरवाजे। ये पहला ऐसा शहर था। और यहाँ पे देखिए, और यहाँ पर भी क्या था दोस्तों, यहाँ पर भी क्या था, ये देखिए पश्चिमी टीला यहाँ पर भी था और पूर्वी टीला यहाँ पर भी था। यहाँ पे उच्च वर्ग, यहाँ पे निम्न वर्ग। लेकिन इसकी जो रक्षा प्राचीर थी वो पूरी तरह से थी कि दोनों को रक्षा प्राचीर से घेरा गया था, दोनों टीले एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हुए थे। और ये ये फीचर आपका कहाँ पे मिलेगा, सुरकोतड़ा में भी ये चीज़ देखने को मिलती है। अब यहाँ पे साक्ष्य को देख लीजिए, क्या है ये यार, भाग जाता है ऊपर को। यहाँ पे जो साक्ष्य है ना, साक्ष्य क्या है, मानव निर्मित बंदरगाह यहाँ पे मिलेगा, डॉकयार्ड मिलेगा व्यापारिक केंद्र, गोदीबाड़ा यहाँ से मिलेगा, मनके का कारखाना, सोने के मनके बनते थे। घोड़े की मृण मूर्ति, लघु मृण मूर्ति मिलेगी, घोड़े की अस्थियां यहाँ से मिलेंगी। फारस की मोहरें में घोड़े का जिक्र मिलता है, फारस की मोहरें, घोड़े की अस्थियां जो कि सुरकोटजी से भी मिलती हैं। देखिए सुरकोटजी और सुरकोतड़ा ये अलग अलग चीज़ें हैं।
अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो साक्ष्य मिले हैं, जैसे कि आटा की चक्की, थोड़ा जूम करता हूँ मैं, जूम जरूर करूँगा। यहाँ पे क्या है, आटे की चक्की आपको मिली है, आटे की चक्की आपको यहाँ पे देखने को मिली है, आटा की चक्की, हाथी दांत का पैमाना, रंगाई कुंड आपको लोथल से मिले हैं, मोहरों पर सूती वस्त्र की छाप, मम्मी का मांडल लोथल से, लोमड़ी और चिड़िया का चित्र लोथल से, शतरंज का खेल, देखिए शतरंज की गोलियां कहाँ से मिली हैं, वो आपकी मोहनजोदड़ो से मिली हैं। शतरंज का गेम कहाँ खेला गया था, ये आपका लोथल में खेला गया था। बाजरा और चावल के साथ दो मुंह वाली राक्षस की मोहरें, बेलनाकार मोहरें, गोलाकार मोहरें, वर्गाकार अग्निकुंड, ये अग्निकुंड, फलाने अग्निकुंड, सबकी तरीके की चीज़ें यहाँ पे मिली हैं। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखने को मिलती हैं। अब आप आइए चनुदड़ों पे। चनुदड़ो ये आपका देखिए, देखिए इसकी जो खोज की थी वो 1931 में एम जी मजूमदार ने खोज की थी। खुदाई अर्नेस्ट मैके ने 1935 में कराई थी इसकी। नदी यहाँ पर भी सिंध है, जितने में दड़ू लगा होगा, मोहनजोदड़ो, चनुदड़ो जो भी होगा उसमें सिंध नदी होगी, ठीक है। और पाकि मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर या 80 मील दूर पे था। इसको प्राक हड़प्पा या विकसित हड़प्पा कहते हैं। यहाँ पे एक संस्कृति थी झूकर झांकर संस्कृति, इसे ही झूकर झांकर संस्कृति कहते थे। कुशल संस्कृति, यहाँ के कुशल कारीगर थे, यहाँ के जो कारीगर थे वो कुशल कारीगर थे। यहाँ के लोग बहुत ही डेवलप थे, बहुत अच्छे कारीगर थे। यहाँ पर भी आपका पूर्वी टीला, पश्चिमी टीला, यहाँ पे पश्चिमी टीला पूर्वी टीला मिलता है। और कोई भी टीला दुर्गीकृत नहीं था, किसी भी टीले पे दुर्ग नहीं था, मतलब बाउंड्री नहीं थी। और यहाँ से एक साक्ष्य मिलता है, देखिए यहाँ पे जो साक्ष्य हैं, मनके का कारखाना यहाँ भी मिलता है, बकराकार ईंटें मिलती हैं, कांसे की खिलौने की इक्का गाड़ी, कांसे की खिलौने की गाड़ी, मिट्टी की बैलगाड़ी यहाँ पे चनुदड़ों में मिलती है। एक आपको चार पहिए की गाड़ी भी यहीं से मिलती है। मोहर निर्माण केंद्र, मुद्रा निर्माण केंद्र यहीं से मिलता है। और एक बिल्ली के पीछे भागता हुआ कुत्ता यहीं से मिलता है। ये मैंने इमेज लगा दी है, देखिए ये कुत्ता है, ये बिल्ली भाग रही है, तो उसके पीछे ये मिलता है, ये यहीं से मिलता है। ये साक्ष्य आपको मिलते हैं। सौंदर्य के साथ लिपस्टिक, कंघा, काजल, इत्र, दवा, जितने भी आपके मेकअप का सामान है वो चनुदड़ों से मिलता है। ऐसे समझिए, मेकअप बोले तो चनुदड़ो। अब आगे बढ़ते हैं, अगली स्लाइड पे आते हैं। कालीबंगा, कालीबंगा इसकी खोज अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ तिरपन में की थी। खुदाई उन्नीस सौ सत्तावन इकसठ में बीबी लाल और बी के थापड़ के द्वारा कराई गई थी। ये राजस्थान में है, घग्गर नदी के किनारे, राजस्थान हनुमानगढ़ या गंगानगर जिला के पास है। यहाँ भी प्राक हड़प्पा और विकसित हड़प्पा के साक्ष्य मिलते हैं, जैसे कि अभी हमने चनुदड़ों में देखे थे। काले रंग का, इसका अर्थ है, कालीबंगा का अर्थ है काले रंग की चूड़ियाँ। इसका अंत भूकंप से हो गया था ऐसा माना जाता है। यहाँ क्या था, दोनों ही टीले थे क्या है, रक्षा प्राचीर से घिरे हुए थे और दोनों ही अलग अलग तरीके से घिरे हुए थे। जैसे यहाँ पे अलग बाउंड्री थी, इसकी अलग बाउंड्री थी, और यहाँ पे उच्च वर्ग था, यहाँ पे निम्न वर्ग था, ऐसे समझिए।
साक्ष्य क्या मिले? जुते हुए खेत के साक्ष्य आपको बहुत अच्छे से पता है, जिसमें सरसों भी बोई गई थी, चने भी बोए गए थे। सात अग्निकुंड आपके कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से मिले हैं। अलंकृत ईंटें कालीबंगा से, कच्ची ईंटों के घर, पक्की ईंटों के घर कालीबंगा से। ऊंट की हड्डियां राजस्थान बोले तो कालीबंगा। मनुष्य व बकरी को एक साथ दफनाया गया कालीबंगा में। हवन कुंड यहीं से मिले हैं। चूड़ियों का कारखाना यहीं से मिला है, क्योंकि कालीबंगा काले रंग की चूड़ियां इसका मतलब होता है। लकड़ी का हल काले रंग है कालीबंगा से। एक मिट्टी का हल है दोस्तों, वो बनाबली से मिलेगा। मिट्टी के हल को याद रखना, बनाबली से मिलेगा। ये थोड़ा सा दिक्कत कर जाते हैं हल फल वगैरह। अब यहाँ पे देखिए धौलावीरा, धौलावीरा की खोज आपकी कब हुई थी? उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में जगपत जोशी ने। जगपत जोशी ने सड़सठ अड़सठ में धौलावीरा की खोज की। खुदाई आपकी उन्नीस सौ नब्बे में हुई। गुजरात में इसका क्या है, कच्छ जिला जो कि कच्छ की खाड़ी में है। लोथल आपका कहाँ पे था? खंबात की खाड़ी में था, ये कच्छ की खाड़ी में है। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में ये शामिल है। और क्या बोलता हूँ, दो हज़ार इक्कीस में एक मीटिंग हुई थी, ऑनलाइन मीटिंग, तो उसमें इसको शामिल कर दिया गया था धौलावीरा को। यहाँ क्या था, कोई रक्षा प्राचीर नहीं थी इन पे, किन पे, टीलों पे। ये पूर्वी टीला, ये आपका पश्चिमी टीला, और इनके बीच में एक माध्यमा था। क्या था? एक माध्यमा था। तो इनमें तीन टीलों में विभाजित था। कभी कभी पूछा जाता है ये क्वेश्चन, वो कौन सा ऐसा मतलब हड़प्पा सभ्यता का शहर है जो तीन टीलों में विभाजित था, तो यही धोलावीरा। और यहाँ पे एक स्टेडियम का भी जिक्र मिला है खेलने के लिए। ये साक्ष्य हैं पत्थर की बनी नेबले की मूर्ति, लंबा जलाशय, जलकुंड, बांध यहाँ पे देखने को मिले। देखिए जलकुंड भी यहाँ पे मिलेगा, जलाशय भी यहाँ पे मिलेगा। और ढकी हुई, उच्च ढकी हुई निकासी, जो जल व्यवस्था है ना, नाली वगैरह है, ये बहुत अच्छे से कवर्ड थी, ढकी हुई थी। यहाँ पे नेम प्लेट मिली है, मतलब नेम प्लेट बोले तो जैसे घर के घर होता है ना, आपने देखा होगा शहरों में दरवाजे पे एक नेम प्लेट लगी होती है कि फलाने आदमी का ये घर है, और वो कुछ भी लिखा रहता है, ये एडवोकेट हैं, ये ये हैं, ये ये हैं, तो वो भी यहाँ पे मिली है। दस अक्षर का ये नेम प्लेट मिला है। पालिशदार एक सफ़ेद पत्थर मिला जिसमें बहुत अच्छे से पॉलिश की गई थी। चौंसठ मूल चिन्ह मिले थे जिसपे पता लगता है कि हड़प्पा सभ्यता में लिखाई पढ़ाई भी होती थी। खेल का मैदान मैंने बता ही दिया, स्टेडियम यहाँ से मिला है। आगे बढ़ते हैं, एक और आपका है बनाबली। बनाबली उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर में रविंद्र सिंह बिष्ट ने, यानी आर एस बिष्ट ने। बनाबली कहाँ पे है? ये उन्नीस सौ नब्बे में इसकी खुदाई कर ली गई और रंगोई नदी के किनारे पे है। कहाँ पे? हिसार हरियाणा में है। कुशल नियोजित शहर था, मोहनजोदड़ो की तरह बड़ा ही डेवलप्ड वेल डिजाइंड आपका क्या था, शहर था। प्राक हड़प्पा और विकसित हड़प्पा इसको कहते हैं, जैसे कि चनुदड़ो और कालीबंगा को कहते हैं। यहाँ पे जो साक्ष्य मिले हैं, मिट्टी के हल्की मैंने बताया था अभी यहाँ पे मिली थी आकृति, और मिट्टी के खिलौने, मातृ देवी की मृण मूर्ति, मिट्टी की मूर्ति मातृ देवी की।
उच्च कोटि की जल निकासी व्यवस्था यहाँ पर भी थी। मछली पकड़ने की बंसी जो आज हम पकड़ते हैं, आपने गांव वगैरह में देखा होगा, अगर गांव से हैं पकड़ते भी होंगे आप लोग। जौ तिल सरसों का ढेर यहाँ पे मिला है, कहीं पे जौ तिल सरसों का ढेर, अच्छे किस्म के जौ के बीज आपके यहीं से मिलते थे। ये आपका फैक्ट है, ये आपकी इतना डाटा आपको यहाँ से मिलता है। अब अन्य स्थल को देख लीजिए, अदर स्थल भी तो हैं, उनको पढ़ लेते हैं। जो कुछ आपके कहाँ पे हैं, पाकिस्तान में, कुछ आपके हिंदुस्तान यानी भारत में है। पहले भारत वाले देख लेते हैं, बाद में पाकिस्तान के देख लेंगे। जम्मू कश्मीर के देखिए, मांडा चिनाब नदी सबसे उत्तरी स्थल है आपका जम्मू कश्मीर में, मांडा चिनाब नदी के पास में। पंजाब में आप देखिए रोपड़ है, दधेरी है, संगोल है। अब पंजाब को देखते हैं, रोपड़ को देखते हैं, तो रोपड़ आपका इसका आधुनिक नाम रूपनगर है। खोज यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ तिरपन और पचपन में की थी। नदी सतलज है, रोपड़ सतलज नदी के किनारे। यहाँ मालिक के साथ कुत्ते को दफनाने का बात किया गया है। और अभी हमने कालीबंगा देखा था तो वहाँ पे बकरी के साथ आपको दफनाया गया था मानव को। और यहाँ पे दधेरी एक स्थल है पंजाब में, जो हड़प्पा के बाद का स्थल है। संगोल क्या है, जहाँ से तांबे की छेनियाँ मिली हैं दो, और यहाँ पे वृत्ताकार अग्निकुंड भी मिला है। संगोल से तांबे की दो छेनियाँ मिली हैं, वृत्ताकार अग्निकुंड मिला है, तो ये आप याद रखना। और उसके बाद हरियाणा को देख लेते हैं। हरियाणा का जो राखी गढ़ी है ना, राखी गढ़ी, उसको देखते हैं। अमेंद्र नाथ ने खोज की थी उन्नीस सौ तिरसठ से सतहत्तर तक इन्होंने खोज की, हरियाणा में ही है आपका ये भी। और सरस्वती नदी, जिसको दृष्टावती नदी भी कहते थे, ये हड़प्पा का भारत में सबसे बड़ा आपका क्या है, स्थल है। हड़प्पा का भारत में सबसे बड़ा स्थल है आपका राखीगढ़ी। दूसरा आपका कौन सा है, दूसरा भी बताएंगे आपका कौन सा है, अभी के लिए आप यही पढ़िए। धौलावीरा है फिलहाल मेरे ख्याल से, धौलावीरा सभी अभी आपको बताएंगे हम आपको क्या है। वैसे में तो मेरे लगता है लोथल है, अभी दिखाते हैं आपको, आगे आएगा वो सेक्शन। हरियाणा, हरियाणा में एक कुनाल शहर है, कुनाल एक स्थित है जगह है जो कि हरियाणा में ही है, हरियाणा का जिला है, हिसार जिला है हरियाणा का। एकमात्र आपका स्थल है जहाँ से चांदी के मुकुट मिले हैं। कहाँ से? कुनाल से मुकुट मिले हैं चांदी के। अब उत्तर प्रदेश में बागपत है, सहारनपुर है, मेरठ है, ये है। बागपत का एक सनौली आपका क्या है, क्षेत्र है। सनौली से जानवरों की हड्डियां मिली हैं, यानी कि मांसाहारी लोग थे। एक सौ पच्चीस समाधान भी मिले हैं यहाँ पे। और ये जो है सहारनपुर, यहाँ से बड़गांव एक स्थल मिला है, उल्लास मिला है, अम्बाखेड़ा, सकतपुर, ये स्थल आपके सहारनपुर से देखने को मिले हैं। और मेरठ तो आपको पता ही है, आलमगीर, हिंडन नदी, यमुना की सहायक नदी, सबसे पूर्वी स्थल, यज्ञदत्त शर्मा ने इसकी खोज की थी उन्नीस सौ अट्ठावन में। अन्य स्थल आपके कौन कौन से हैं? <clears throat> अन्य स्थल आपके कौन कौन से हैं? हस्तिनापुर है, भगवानपुरा है, ये यूपी के स्थल हैं। आगे बढ़िए दोस्तों, गुजरात में देखिए सुरकोतड़ा है, जगपत जोशी उन्नीस सौ चौंसठ में खोज, कच्छ जिला गुजरात का, और घोड़े की अस्थियां यहाँ से मिली हैं। रंगपुर रंगनाथ राव ने खोज की थी उन्नीस सौ तिरपन में। मडार नदी है यहाँ पे, अहमद अहमदाबाद जिला, यहाँ से धान की भूसी का ढेर मिला है। रंगपुर से क्या मिला है? धान की भूसी का ढेर मिला है, यानी कि धान के साक्ष्य मिले हैं, चावल के साक्ष्य मिले होंगे, ये सारी चीज़ें मिली हैं। लेकिन आपसे पूछा जाएगा धान की भूसी कहाँ? रंगपुर से। महाराष्ट्र दयामाबाद, अहमदनगर जिला है आपका, ये क्या है? अहमदनगर जिला, प्रवरा नदी के किनारे गोदावरी की सहायक है, सबसे दक्षिणी स्थल है। तांबे के गेंडे आपको यहाँ से भी मिले हैं। क्या है? तांबे के यहाँ पे गेंडे आपको यहाँ से भी मिले हैं। कहाँ से? महाराष्ट्र से। और तांबे के आपकी मैंने एक चीज़ और भी बताई थी, तांबे के यहाँ पे एक और चीज़ मैंने बताई थी, तांबे की छेनियाँ। तांबे की छेनियाँ आपकी संगोल से मिली हैं, पंजाब से। और चांदी के मुकुट आपके कहाँ से मिले हैं? हरियाणा इसाल कुनाल से आपके मिले हैं। और आपका क्या है यहाँ पे महाराष्ट्र से क्या मिले हैं? तांबे के गेंडे मिले हैं। तो ये आप याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अब पाकिस्तान के स्थल देख लेते हैं। पाकिस्तान के स्थल आपके ये वाले हैं। गनेरी वाला पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्थल है। अब देखिए यहाँ पे स्थल धौलावीरा है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्थल, भारत का सबसे बड़ा स्थल। सबसे बड़ा स्थल आपका पाकिस्तान में गनेरी वाला, उसके बाद मोहनजोदड़ो, ये सिंध प्रांत में है दोनों। भारत में क्या है, ये देखिए क्रम से सबसे बड़ा ये, सब उससे छोटा ये, उससे छोटा ये, उससे छोटा ये। राखीगढ़ी मैंने बताया भारत का सबसे बड़ा स्थल है जो कि हरियाणा में है। धौलावीरा दूसरा आपका गुजरात में है, ये आपका क्या है गुजरात में धौलावीरा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, सिंध प्रांत में जो स्थल हैं आपके पाकिस्तान के वो देख लेते हैं। सिंध प्रांत में जैसे कोट दीजिए आपका सिंध प्रांत में ये, जो कि जी एस घुरिये ने 1935 में इसकी खोज की थी। 1955 में ए एफ ए खान ने इसकी खुदाई कराई। यहाँ से अलंकृत खंबा, पत्थर के तीर, पाषाण सभ्यता का अंत, हड़प्पा की शुरुआत, ये सारी बातें मिलती हैं कोट दीजी से। अली मुराद एकमात्र आपका ग्रामीण स्थल है जहाँ से कांसे की कुल्हाड़ी, बैल की मूर्ति, ये चीज़ें मिली हैं देखने को। और आमरी, ये बारहसिंगा के साथ आपके आमरी से मिले हैं। जुदीर दड़ों से स्टेडियम मिला है। अल्लादीनो एक अरब सागर में बस सिंध नदी के किनारे तट पर स्थित है और ये बंदरगाही नगर है। अल्लादीनो आपका, अल्लादीनो आपका बंदरगाही नगर है। अब आगे बढ़ते हैं, बलूचिस्तान। बलूचिस्तान आपका क्या है, यहाँ से नौसारो कहाँ चला गया, नौसारो, नौसारो जहाँ से सिंदूर के साक्ष्य मिले हैं। बालाकोट सीप यानी मोती का उद्योग मिला है।
और सुतका को यहाँ सादीकोर नदी के किनारे पर स्थित यह शहर है, सादीकोर नदी के किनारे पे सुतका को है। सुतका गेंडोर आपका दास्क नदी के किनारे पे 1927 में ए स्टेन ने खोज की दास्क नदी के किनारे पे, पश्चिमी स्थल है सबसे। और आपका विशेषता क्या है, ये बंदरगाही नगर है, बेबीलोन से व्यापार करते थे और मानव अस्थियों से भरा हुआ बर्तन यहाँ पे मिला है, तांबे की कुल्हाड़ी मिली है, मिट्टी से निर्मित चूड़ियाँ और बर्तन भी मिले हैं। ये सारा डाटा आप याद रखना। अब ये महत्वपूर्ण सारणी है, इसके जरिए आप पूरी हड़प्पा सभ्यता को एक ही झटके में याद रख सकते हैं। एक ही झटके में सर, हाँ एक ही झटके में आप याद रख पाएंगे पूरी हड़प्पा सभ्यता को। जैसे सर ये देखिए बना सारणी, ये आपके क्या है, आपके शहर हैं, ये आपका ईयर है, ये नदी है, ये खोज करता है, ये स्थिति है। कैसे देखिए, मैं सारी ही बताऊंगा, आप पे नहीं छोड़ूंगा। हड़प्पा सभ्यता 1921 में खोज हुई रावी नदी के किनारे दयाराम साहनी ने, और पाकिस्तान के मोंटगोमरी में ये स्थित है। मोहनजोदड़ो 1922 में सिंध प्रांत में सिंध नदी के किनारे, और आपका क्या है, राखालदास बनर्जी ने खोज की, पाकिस्तान के लरकाना प्रांत में है ये। और आपका क्या है, चनुदड़ो 1931 में खोज होती है, सिंध नदी है। अर्नेस्ट मैके ने खोज की, सिंध प्रांत में है ये। लोथल उन्नीस सौ चौवन में भोगबा नदी के किनारे रंगनाथ राव, और गुजरात के अहमदाबाद जिला में आपका ये है। कालीबंगा उन्नीस सौ सत्तावन से इकसठ घग्गर नदी है, बीबी लाल बीब के थापड़ ने खोज की, राजस्थान में हनुमानगढ़ी जिला या गंगानगर जिला मिलता है। धौलावीरा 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 कहाँ पे आपका, उन्नीस सौ सड़सठ में खोज हुई, नदी इसकी मुझे नहीं पता है। जगपत जोशी ने खोज की, गुजरात का कच्छ जिला यहाँ पे है। काली और क्या है, बनाबली उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में रंगोई नदी है, आर एस बिष्ट यानी रमेंद्र सिंह बिष्ट, हरियाणा हिसारवाला जिला। और आलमगीर उन्नीस सौ अट्ठावन हिंडन नदी, एकदत्त शर्मा, मेरठ यूपी। मांडा मांडा आपका कहाँ पे, चिनाब नदी के किनारे जम्मू कश्मीर में ये सबसे उत्तरी स्थल है, ये भी याद रखना। सुतका गेंडोर 1927 में दास नदी के किनारे अरब सागर के पास स्थित है। सुतका कोहो आपका सादीकोर नदी के किनारे पाकिस्तान के बलूचिस्तान उसमें है, तो ये आप याद रखना। और भी देखिए आपके और स्थल हैं, ये आप सभी याद देखिए। दयामाबाद प्रवरा नदी खोजकर्ता नहीं है, वर्तमान स्थिति महाराष्ट्र में है। रंगपुर उन्नीस सौ चौवन में खोज हुई, मडार नदी है, रंगनाथ राव ने की, गुजरात का अहमदाबाद। राखीगढ़ी 1977 में सरस्वती नदी, अमेंद्र नाथ हिसार हरियाणा में है ये। और मेहरगढ़ उन्नीस सौ चौहत्तर जीन फ्रेंकोइज पाकिस्तान। रोपड़ उन्नीस सौ तिरपन से पचपन सतलज नदी पे, एकदत्त शर्मा पंजाब में है ये स्थल। और कुनाल आपका घग्गर नदी हरियाणा।
आमरी सिंध प्रांत में है, पाकिस्तान में। अली मुराद आपका सिंध प्रांत में, पाकिस्तान में। अल्लादीनो सिंध प्रांत में, पाकिस्तान में। कोट दीजी सिंध प्रांत में, एफ ए खान पाकिस्तान में। गुमला आपका कहाँ पे, ये सर्प देवता के लिए फेमस है गुमला, इसको याद रखना। अब ये देखिए यहाँ की नगर नियोजन व्यवस्था देखिए, बहुत सारा डाटा हमने कवर कर लिया लेकिन बहुत सारा बचा है। बहुत अच्छी आपकी क्या है ये सभ्यता है। अब देखिए इसमें नगर नियोजन, इसमें नगर नियोजन में क्या है, देखिए यहाँ पे क्या था, ये ग्रिड पैटर्न पे आधारित थी पूरी की पूरी सभ्यता। मतलब जाल नुमा जैसे होता है ना, इस तरह से आपने देखा है, जैसे कि जब कोई लिंटर वगैरह पड़ रहा हो तो उसमें जो जाल बिछाया जाता है ना, तो एक मतलब जाल नुमा संरचना होती है। तो उसी तरह से ये शहर बसा हुआ था एकदम सेक्टर वाइज। और आयताकार और वर्गाकार नगर व्यवस्था थी। कुछ आपके शहर आपके आयताकार हुआ करते थे, कुछ घर भी आयताकार हुआ करते थे, कुछ आपके घर वर्गाकार या शहर भी वर्गाकार हुआ करते थे। और यहाँ की जो सड़कें हुआ करती थीं वो एकदम एक दूसरे को राइट एंगल यानी कि 90 अंश पे काटती थी। जैसे कि एक ये सड़क गई तो दूसरी ये सड़क राइट एंगल पे 90 डिग्री पे काटती थी, लंबवत काटती थी। और शहर जो थे ना वो छोटे छोटे सेक्टर में विभाजित था, छोटे छोटे सेक्टर में। जैसे आप आज के टाइम पे देखेंगे ना दिल्ली वगैरह, तो उनके अलग अलग सेक्टर्स होते हैं ना, ऐसे ही इस टाइम पर भी हुआ करते थे। और घर जो थे ना, दरवाजे, घर के दरवाजे गलियों की तरफ खुलते थे, स्ट्रीट की तरफ खुलते थे। लेकिन एक लोथल ऐसा दोस्तों आपको मिलेगा जिसमें क्या देखने को मिलता है, इसमें मुख्य सड़कों की तरफ इसके दरवाजे खुलते हैं। ये एक मात्र ऐसा शहर मिलता है। और घर जो थे वो पक्की ईंटों के हुआ करते थे। खासकर मोहनजोदड़ो में आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी, पक्की ईंटों के घर बहुत ज़्यादा यहाँ पे मिलते हैं। और मोहनजोदड़ो में ही आप देखेंगे कि सड़कें जो थी ना वो राजपथ कहलाती थी, जो मुख्य सड़कें जिनको आज हाईवे कहते हैं ना, वो राजपथ कहलाती थी, जो कि 10-10 मीटर चौड़ी हुआ करती थी सड़कें, बहुत चौड़ी सड़कें होती थी। और अन्य जो नगर थे, अन्य जो छोटे-छोटे नगर थे ना, उनमें सड़कें आपकी 2.75 मीटर की हुआ करती थी चौड़ाई में। और जो गलियों की चौड़ाई होती थी, जो स्ट्रीट की, वो 1.8 मीटर की चौड़ाई होती थी। और क्या बोलता हूँ, घर जो थे 30 वर्ग फीट का घर होता था, जिसमें लगभग लगभग आपके 2-3 मंजिला घर भी हुआ करते थे। और घरों में मैंने बताया था, एक आपका क्या होता था, किचन भी होता था, और आपका क्या बोलता हूँ किचन होता था, और क्या बोलता हूँ आपका टॉयलेट वगैरह के लिए ये सारी व्यवस्थाएं यहाँ पे हुआ करती थीं। कालीबंगा में आप देखेंगे कि पक्की ईंटों का आंगन भी आपको देखने को मिला है, तो आंगन भी हुआ करता था। घर में आपका रसोई घर, कुआं, स्नानागार, ये सारी स्विमिंग पूल जैसे आज के टाइम पे आप बड़े-बड़े शहरों में देखें तो ये सारी व्यवस्थाएं होती ही होती हैं, तो इस टाइम पर भी हुआ करती थीं।
अब देखिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या देखते हैं, यहाँ पे समाज कैसा था, यहाँ पे धर्म कैसा था, इन चीज़ों के बारे में भी जान लेते हैं। देखिए समाज तीन वर्गों में विभाजित था, विशिष्ट था, मध्यम वर्ग था, कमजोर वर्ग था। यहाँ पे क्या था, क्या था यहाँ पे दुर्ग और गढ़ी, जो दुर्ग और जो मतलब जो क्या बोलता हूँ, जो ऊंचा टीला होता था ना, जो दुर्ग होता था, पश्चिमी टीला, वहाँ पे पुरोहित लोग रहते थे उस टीले में। और जो मध्यम था, मध्यम वर्ग के लोग थे, जिनमें व्यापारी, कारीगर, जुलाहे, शिक्षक, टीचर, किसान, सैनिक, ये लोग आते थे। कमजोर में आपके कौन, जैसे मजदूर हो गए, दास हो गए, ये सारे लोग आते थे। और यहाँ पे चार प्रकार की प्रजातियाँ आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि अल्पाइन है, भूमध्य सागरीय है, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड है, मंगोलाइड है, ये आपकी प्रजातियाँ आपको देखने को मिलती हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे स्त्री की दशा आप देखेंगे ना, तो यहाँ पे मातृ सत्तात्मक समाज था, यानी कि स्त्री की दशा बहुत अच्छी थी। सती प्रथा के बारे में देखेंगे ना, तो यहाँ पे देख लेते हैं, अभी बताता हूँ। पहले मातृ सत्तात्मक की बात देख लेते हैं। यहाँ पे घर की जो मुखिया थी ना, वो माता ही हुआ करती थी, और आज भी ऐसा कर दिया गया है सिस्टम, लेकिन समाज मातृ सत्तात्मक उस टाइम पे था, आज नहीं है। और मातृ देवी उर्वरता की शक्ति इसको माना गया था इस टाइम पे, इसीलिए मातृ सत्तात्मक समाज को बनाया गया था। और आज के टाइम पे जो घर की मुखिया बनाई जाती है वो इसलिए कि नारी सशक्तिकरण को बल दिया जाए, इसलिए बनाई जाती है। तो लोथल, देखिए सती प्रथा का जो साक्ष्य मिलता है लोथल से आप देखेंगे ना, समाधान मिले हैं। कालीबंगा में आप देखेंगे तो एक युगल समाधि जिसमें मैन प्लस वुमेन को दफनाया गया है, ऐसा आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे खान पीन की बात करें तो लोग शाकाहारी और मांसाहारी दोनों ही हुआ करते थे, सारी चीज़ें खाते थे। वेशभूषा में देखें तो सूती और ऊनी वस्त्र पहनते थे, जैसा टाइम गर्मी के टाइम सूती और ठंड के टाइम ऊनी पहनते थे। मोहनजोदड़ो में एक आपको एक फिगर मिलेगा, तिनपतिया अलंकार युक्त साल ओढ़े एक ध्यानमग्न योगी योगी मिलेगा। तो वो आपका क्या है, मतलब ऊनी वस्त्र मतलब साल ओढ़े पहने हुए बैठा हुआ था, ये वेशभूषा में आ जाता है। अन्य चीज़ें भी आप देख लीजिए, जैसे कि समाज में आपको देखने को मिलेगा ना कि आप देखेंगे तो यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता में कोई भी तलवार वगैरह के युद्ध वगैरह के साक्ष्य नहीं मिलेंगे। समाज समतापूर्ण था, जाति आधारित नहीं था, लेकिन फिर भी समाज कुछ चीज़ों में बटा हुआ था, वर्ग में बटा हुआ था, जैसे कि विशिष्ट वर्ग, मध्यम वर्ग, कमजोर वर्ग, बस जाति जाति व्यवस्था नहीं थी। हालांकि समाज इकोनॉमिकली बटा हुआ था, जाति व्यवस्था नहीं थी। समाज में सामाजिक भावना थी, मंदिरों वगैरह के कोई साक्ष्य नहीं मिले हैं, लेकिन क्या है, पूजा वगैरह होती थी, पशुपति की पूजा, मातृदेवी की पूजा, इन चीज़ों की पूजा होती थी, अग्नि की पूजा, ये सारी चीज़ें होती थी, लेकिन मंदिर वगैरह के साक्ष्य नहीं मिले हैं। अब यहाँ पे देखिए आभूषण वगैरह को देख लीजिए आप लोग।
बस थोड़ा ही डाटा बचा हुआ है। आभूषण, आभूषण में आपके जैसे कि देखिए यहाँ पे गरीब और अमीर के आभूषण अलग हुआ करते थे और साक्ष्य जहाँ से आभूषण मिलते हैं वो भी देखेंगे हम। तो देखिए यहाँ पे अमीर लोग सोने और चांदी के, हाथी के दांत के आभूषण पहनते थे, गरीब लोग शंख व सीप के, मिट्टी के ये वाले पहनते थे। और यहाँ से जो साक्ष्य मिले हैं ना आभूषण के लिए, जैसे कि हड़प्पा से आपको मैंने बताया था श्रृंगार दान मिला है, काजल की बोतल मिली है, मोहनजोदड़ो से चांदी की अंडाकार चूड़ियाँ मिली हैं, कालीबंगा काले रंग की चूड़ियाँ, हाथी दांत की चूड़ियाँ, नौसारे से सिंदूर मिले हैं, चनूदड़ों से तो आपको लिपस्टिक, कंगा, अंजन सालिका, ये सारी लिपस्टिक वगैरह चीज़ें मिली हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी वहाँ से मिली हैं। मनोरंजन में आप देखेंगे तो ये लोग मनोरंजन के लिए क्या करते थे, मनोरंजन के लिए क्या करते थे, शिकार खेलते थे, मछली पकड़ना, ढोल बजाना, पशुओं को आपस में लड़ा देना, खुद भी कुश्ती वगैरह लड़ना, चौपट खेलना, पासा खेलना, मजीरा नृत्य गाना, शतरंज खेलना, ये सारे काम ये करते थे अपने एंटरटेनमेंट के लिए। और धार्मिक पक्ष में मैंने बता ही दिया है कि मंदिर के कोई साक्ष्य नहीं मिले हैं, लेकिन फिर भी मातृदेवी की पूजा ये लोग करते थे। किसकी? मातृदेवी की पूजा करते थे, पशुपति की पूजा करते थे। और बिरसण, बिरसण पूजा, बैल की पूजा, एक श्रृंगी बैल बहुत ही फेमस था, जिसमें एक कुबड़ वाला बैल आता है, बहुत फेमस था वो। और वृक्ष पूजा भी करते थे, नाग पूजा, अग्नि पूजा, पशु पूजा, सारी पूजा करते थे। और ये तो मैं कहूँ ये आज भी चल रही हैं, कहीं नीम के पेड़ की पूजा, कहीं किसी की पूजा, कहीं कुछ, कहीं कुछ, ये आज भी चल रहा है ये सिस्टम। ये भारत है, यहाँ कुछ भी चलता रहता है, एक बार चल जाए बस चलता ही रहता है। अब देखिए अर्थव्यवस्था में देख लेते हैं, कृषि। कृषि में ये लोग क्या करते थे, सिंधु सभ्यता के लोग कृषि किया करते थे। और यहाँ की जो मुख्य फसलें थी ना, वो क्या थी दोस्तों, कपास थी, कपास थी, गेहूं थी, जौ थी, धान थी, सरसों थी, चना, तरबूज, मटर, खटर, राई वगैरह सब कुछ था। और यहाँ की जो अर्थव्यवस्था थी, इकोनॉमी थी ना, वो सरप्लस थी, अधिशेष अर्थव्यवस्था थी। अन्नागार मिले हैं क्योंकि लोगों के पास अन्न के लिए भंडार हुआ करते थे, तो उनके पास इकोनॉमी सरप्लस हुआ करती थी। बताते हैं उस टाइम पे जीडीपी का 80% योगदान भारत का रहता था, जो कि वर्तमान में 7 से 8% हो पाता है। पशुपालन, पशु का महत्व तो यहाँ पे क्या था, कृषि में प्रयोग कर लेते थे, परिवहन का साधन थे। मेसोपोटामिया की मोहर में इसका अंकन मिलता है। और पशु बैल है, भैंस है, कुत्ता है, बिल्ली है, ये सारे पशु आपको देखने को मिलते हैं। ऊंट भी मिलता है कालीबंगा से, लेकिन घोड़े के साक्ष्य नहीं मिलते हैं, शेर के साक्ष्य नहीं मिलते हैं। ऐसे आप याद रखना, शेर भी नहीं मिलता है। कहीं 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 पे घोड़े की अस्थियों वगैरह का जिक्र मिला है, लेकिन कंप्लीटली साक्ष्य नहीं मिला है। और शेर के तो बिल्कुल भी नहीं मिले हैं।
अब शिल्प व उद्योग, मतलब लोग छोटे मोटे कारोबार क्या क्या करते थे। कपड़ा उद्योग था, सूनी और ऊनी वस्त्र, सूती और ऊनी वस्त्र। मृदभांड लोग बनाते, बर्तन वगैरह जो कि आज भी लोग बेचते हैं ना, मिट्टी के बर्तन, धातुओं के बर्तन, चाक से निर्मित, हाथ से निर्मित, लाल व काले मृदभांड। मनका बनाने के कारखाने लोथल से बहुत फेमस हैं। लोथल में आपका सीप का, मोती का कारखाना मिलता है। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। और व्यापार के लिए ये लोग क्या करते थे, व्यापार व्यापार जैसे कि ट्रेड वगैरह के लिए बैलगाड़ी का इस्तेमाल करते थे, इक्का गाड़ी का इस्तेमाल करते थे ट्रेड में, परिवहन में। और मोहरों का प्रयोग करते थे। मोहर की, Hadappa की मोहर में एक सरंगी बैल की मोहर बहुत इंपॉर्टेंट रखती थी। मापन की इकाई में सोलह के अनुपात में आपका मापन होता था, शायद हाथी का कपाल खंड से ये मापा करते थे। और विदेशी वस्तुओं, विदेशी व्यापार भी ये करते थे, जैसे कि आयातित वस्तुएं यहाँ पे देखिए, तांबा ये खेतड़ी बलूचिस्तान ओमान से मंगाते थे, चांदी ये अफगानिस्तान ईरान से मंगाते थे, सोना ये कर्नाटक अफगानिस्तान ईरान से मंगाते थे, टीन आपका अफगानिस्तान ईरान से मंगाते थे, शीशा आपको कहाँ से इन्होंने मंगाया था, शीशा ये ईरान से मंगाते थे, लाजवर्त जो मेसोपोटामिया से मंगाते थे। ये सारी चीज़ें ये ये मतलब विदेशी व्यापार को दर्शाता है। और देखते हैं इसमें लिपि का अभी थोड़ा सा बचा हुआ है, उसको देख लेते हैं। और भी ये कुछ बस इतना ही है, यहाँ पे एक ही स्लाइड बची हुई है। देखिए यहाँ पे लिपि, जैसे लिपि को देखते हैं, मूल चिन्ह यहाँ पे चौंसठ मिले हैं, लेकिन चित्राकार में देखा गया है, चित्राकार इनके वर्ड थे तो मूल चिन्ह तो चौंसठ ही थे, वैसे इनके दो से ढाई सौ से आपके चार सौ अक्षर देखने को मिलते हैं। और सर्वाधिक अक्षर यू आकार के मछली का चित्र जैसे आपके अक्षर थे। और लिखावट इनकी पृष्ठोपोदन लिपि थी, जिसको गौमूत्रिका भी बोलेंगे। कैसी थी अभी मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे इधर से शुरू हुई तो ऐसे लिखते चले गए, ऐसे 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 लिखते चले गए, मतलब कोई जैसे कि मूत रहा हो, इस तरह की आपकी थी गौमूत्रिका। अब देखिए यहाँ पे ये आपके क्या है, मैंने इमेज लगाई है, ये इस तरह के आपके क्या थे, चिन्ह थे। ये नगरीय सभ्यता थी, इसका पतन कैसे हुआ, नगरीय सभ्यता से ग्रामीण सभ्यता में डेवलप हो जाना। मार्टिमर व्हीलर ने कहा आर्यों का आक्रमण, मार्शल बोलते हैं बाढ़ आई थी, के यू आर कहते हैं कैनेडी कहते हैं कि मलेरिया जैसी भयंकर बीमारी आई थी और ये नष्ट हो गई थी। लेकिन अलग अलग फिलोसफी है, अलग अलग आपके तथ्य हैं, पता नहीं किस तरह से कौन सी सभ्यता नष्ट हुई थी। लेकिन मैं आपको एक सीधा सा फैक्ट बता दूं, ये सभ्यता आपकी बाढ़ से नष्ट हुई थी। मार्शल वाला तथ्य बहुत आपका क्या है, सर्वोपरि है, तो ये आप याद रखना। तो हमने क्या है इसको आज पढ़ के देखा, मतलब पढ़ के क्या देखा, पढ़ लिया है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में। और अगर आपको क्या है टेलीग्राम से आपको जुड़ना है, इसकी क्लास वाली PDF में वगैरह डालता रहता हूँ, तो ये आपका टेलीग्राम Mahan Sir नाम से, ये हमारा चैनल, इसको ज्वाइन कर लें, मतलब सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।